नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की भविष्यवाणी एकदम 110% सच होने वाला है। दोस्तों, मैं प्रदीप मिश्रा आज की भविष्यवाणी जो बताने वाले हैं दोस्तों, एकदम रामबाण साबित होने वाले हैं। जी हां दोस्तों, पर्चे में निकला यह बड़ा छुपा हुआ रहस्य जो दोस्तों, यह रहस्य आपको एक साथ दो बड़ी अद्भुत घटना करने वाली है। जी हां दोस्तों, यह पर्चा अगर कोई गलत साबित कर दिया, एक भी बात अगर झूठ निकला तो दोस्तों मैं आज से पर्चा बनाना छोड़ दूंगा। जी हां दोस्तों, बहुत ही आकलन करने के बाद आज मैं आपके लिए यह पर्चा बनाया हूं। और दोस्तों, इस पर्चे में जो लिखा है दोस्तों, आपकी किस्मत में जो होने वाला है दोस्तों, सुनकर आपके बिल्कुल होश उड़ जाएंगे। जी हां दोस्तों, मैं प्रदीप मिश्रा आज की ऐसी भविष्यवाणी आप सभी को बताने वाले हैं। दोस्तों, हमने पहले कभी ऐसी पर्ची में लिखा हुआ छुपा हुआ रहस्य को आज तक मैं नहीं बताई थी, क्योंकि दोस्तों ऐसे पर्चे हमने कभी देखी ही नहीं थी जो कि दोस्तों आपके जीवन काल में ऐसी पर्चा निकला है। दोस्तों, हमने सबसे पहले यह पर्चा को आपके लिए निकला, क्योंकि दोस्तों ऐसी पर्चा हर किसी के भाग्य में नहीं निकलते हैं। ऐसी पर्चा बहुत सालों बाद निकलते हैं और किस्मत वाले को ही मिलता है। जी हां दोस्तों, अब स्वयं भगवान ने भी आपकी पुकार को सुन लिया है, आपकी मेहनत के कर्मों के फल को देने वाले हैं। आपने जो पिछले समय में आने की दोस्तों, पिछले जन्मों में भी जो अच्छे फल कमाए होंगे, अच्छे कार्य किए होंगे दोस्तों, उन्हीं का यह चमत्कार अब आपको इस युग में मिलने वाला है। जी हां दोस्तों, यह पर्चे में जो बड़ा रहस्य आज बाहर होने वाला है दोस्तों, सुनकर एकदम आप आंखों से आंसू नहीं रोक पाओगे। जी हां दोस्तों, आपके पूरे परिवार खुशी की आंसू रोएंगे, क्योंकि दोस्तों बहुत सालों बाद ऐसी अद्भुत घटना आप सभी के जीवन काल में हुआ है। दोस्तों, हमें बताने में बहुत ही खुशी हो रही है, बहुत ही हृदय मन से आप सभी को बताने वाले हैं। तो दोस्तों, आप बिल्कुल ही इस वीडियो को अकेले और शांत होकर देखना। दोस्तों, ये जो पर्चा में निकला है, ये छुपा हुआ रहस्य जो बाहर हुआ है दोस्तों, आप किसी को बताना मत, सिर्फ अकेले में ही देखना, घर परिवार के साथ बैठकर देखना। जी हां दोस्तों, क्योंकि दोस्तों आपका जलने वाले दुश्मन एक नहीं अनेक है। और दोस्तों, जब उनको यह राज की बात, यह घटना की बात अगर जान गया, उनके कानों में आ गए, तो दोस्तों आपसे पहले वह इस योग को हासिल कर लेंगे और आपसे पहले ही वह बड़े-बड़े चमत्कार करने लगेंगे। वह ऐसे कार्य करने लगेंगे जो कि दोस्तों उनका दरवाजा बंद था।
जी हां दोस्तों, और स्वयं आपके लिए बड़ी शक्ति ने भी खोल दिया है अब चमत्कारी दरवाजा दोस्तों। अब आपको सारे कर्मों का फल मिलने वाले हैं और दोस्तों यह घटना अगली बहत्तर घंटे के अंदर एकदम तूफान की तरह आपके जीवन में आएंगे, क्योंकि दोस्तों यह चमत्कार ही कुछ इस प्रकार है जो कि मनुष्य की जीवन काल में एक बार जब संकेत मिल जाता है तो दोस्तों वह तूफान की तरह उसके जीवन में प्रवेश कर लेता है। और दोस्तों यही शुभ योग अब आपको मालामाल बनाएंगे। दोस्तों आप यह बात जानकर एकदम आश्चर्य हो जाएंगे जो इस पर्चे में निकाला है एक ऐसा गहरा राज है, एक ऐसा रहस्य है जो आपकी जिंदगी पर बहुत बुरा या फिर बहुत ही नकारात्मक प्रभाव डालने वाला है। इसमें भी डराने वाली बात दोस्तों यह है कि आपको इस गहरे राज के बारे में, गुप्त रहस्य के बारे में कोई भी जानकारी नहीं है, क्योंकि दोस्तों कोई भी इंसान इस विषय पर गहराई से अध्ययन नहीं करता है। जो ज्योतिष शास्त्र बताता है, लोग ऊपर ऊपर की बातें वही दूसरों को बता देते हैं, लेकिन इसकी जड़ों तक, गहराई तक कोई नहीं जाना चाहता है। तो आज इस वीडियो में हम आपको इन्हीं गहरी बातों के बारे में बताएंगे और एक ऐसा छुपा हुआ रहस्य है जिसके बारे में आपको यदि पता चल जाए तो आपके हाथ एक चाबी लग जाएगी, एक खजाने की चाबी। हम आपको बता दें कि आपकी राशि के साथ कुछ ऐसा अजीब योग बन रहा है, या यूं कहें कि कुछ ऐसे अद्भुत बदलाव हो रहे हैं जो आपके जीवन को पूरी तरह से प्रभावित करेगा, या तो आपको आसमान की ऊंचाइयों तक ले जाएगा। दोस्तों याद रखिए कि कुछ ऐसी गुप्त बातें, छुपे हुए रहस्य होते हैं जिनके बारे में हर इंसान को पता नहीं होता है, और जिस इंसान को पता चल जाता है वह बड़ी आसानी से मुसीबतों की काट करते हुए सफलता के रास्ते पर आगे बढ़ जाता है। और जिनको इस विषय पर यानी कि गुप्त बातों के बारे में पता नहीं रहता है, वे जीवन भर बस संघर्ष की अग्नि में जलते रहते हैं और हमेशा जीवन को एक कष्ट यात्रा समझते हैं। तो कौन सा है वह छुपा हुआ रहस्य जो आपको पूरी तरह से हिला कर रख देगा, झकझोर के रख देगा? इस रहस्य के बारे में हम आपको बताएंगे। साथ ही साथ दोस्तों, इस समय जो ग्रहों की चाल है उसके अनुसार आपके जीवन में कौन से ऐसे जरूरी कार्य है जो आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। जी हां दोस्तों, हम इन बातों के बारे में चर्चा करेंगे कि कौन सी आपको कार्य करनी है। इनसे कहीं अधिक दोस्तों इस विषय पर चर्चा होनी चाहिए कि कौन से कार्य नहीं करनी है, क्योंकि दोस्तों यही कार्य हमारी वह गलतियां होती हैं जो हमारी जिंदगी को बर्बाद कर देती हैं, दीमक की तरह हमारी जड़ों को ही खोखला कर देते हैं और हमें उनके बारे में पता तक नहीं रहता है। तो वीडियो बेहद ही खास है और आज हम आपके जीवन से जुड़े एक ऐसे विषय, कुछ इसके बारे में अब तक आपसे किसी ने चर्चा भी नहीं की है। यदि की होती है तो आपका जीवन निश्चित तौर पर बदल गया होता।
हम इस बात की गारंटी देते हैं। तो बस आपको यह करना है कि वीडियो आपको पूरा दोस्तों, इस प्रकार की वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। हमारी टीम के साथ मिलकर दिन रात खोजबीन करते हैं और आपके लिए सर्वोत्तम से सर्वोत्तम ज्ञान लाने की कोशिश करते हैं। बस आपसे हम यही चाहते हैं कि आप हमारी इस वीडियो को पूरा देखें तो हमारी मेहनत भी सफल हो जाएगी और मां भवानी माता रानी के लिए हमारी भक्ति भी सफल हो जाएगी। तो चलिए बिना समय गंवाए आज के इस वीडियो को प्रारंभ करते हैं। लेकिन इससे पहले आपसे एक निवेदन है कि कमेंट में पूरे भक्ति भाव के साथ हैं जय मां भवानी माता रानी कृपा करो अवश्य लिखना, जय मां भवानी माता रानी रक्षा करो अवश्य लिखना, और एक बार नहीं तीन तीन बार लिखना। दोस्तों, हमें पूरा यकीन है कि माता रानी मां भवानी आपकी करुण पुकार अवश्य सुनेगी और आपके जीवन में बड़े बदलाव लेकर आएंगी। माता की कृपा आएगी साथ ही साथ। दोस्तों, यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो घंटी का निशान है उसे दबाना बिल्कुल भी ना भूले दोस्तों। इससे हमारा मनोबल बढ़ेगा और यह बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं कि कौन सा है वह बड़ा रहस्य। लेकिन दोस्तों, इससे पहले हम आपको बता दें कि आने वाले 2 से 3 दिनों तक आपको जबरदस्त आलस का एहसास होगा। जी हां दोस्तों, आपकी शरीर में सुस्ती का भाव रहेगा, आपका मनोबल भी गिरा हुआ रहेगा। कुछ ऐसी बात है जो आपके मन को खाए जा रही है। जी हां दोस्तों, आप किसी को इस विषय पर बता नहीं पा रहे हैं और यदि आप बताने की कोशिश भी करते हैं तो कोई आपकी बातों को समझ नहीं पाता है। कभी-कभी तो आपको इस बात से चिढ़ भी हो जाती है। फिर आप अपने मन में ही इस बात को दबाकर बैठे रहते हैं और यही आपकी चिंता का बहुत बड़ा विषय है और इसी वजह से आपका मनोबल भी गिरा हुआ रहेगा और आपकी ऊर्जा भी कम रहेगी। जी हां दोस्तों, इस वजह से आपकी कार्य, यदि आपकी आजीविका से जुड़े हुए कार्य भी प्रभावित होंगे, आपके काम पर इसका सीधा प्रभाव देखने को मिलेगा। अब जैसा कि हम आपको बता चुके हैं कि आने वाले अगला महीना शनिदेव से जुड़ी हुई है, तो आलस जाना तो स्वाभाविक सी बात है। शनिदेव को शनिहचर नीति में चलने वाला कहा जाता है और जब शनि का प्रभाव जीवन में पड़ जाता है तो आलस आ जाना बिल्कुल ही स्वाभाविक है। जातक वैसे तो किसी कार्य को करने का मन ही नहीं करता है और यदि करता भी है तो वह जरूरत से ज्यादा देर कर देता है, जिस वजह से उसकी सफलता के मुंह के छुप जाते हैं। इसी के साथ साथ हम आपको बता दें दोस्तों की आपको किसी अपने से ही धोखा मिलने वाला है।
जी हां दोस्तों, आपको सुनकर थोड़ा सा आश्चर्य होगा, लेकिन हम आपको बता दें कि आपके आसपास एक ऐसा इंसान घूम रहा है जिस पर आप तो भरोसा करते हैं, लेकिन वह इंसान धोखेबाज है। जी हां दोस्तों, वह आपसे अपना काम निकालना चाहता है और जिस दिन उसका काम आपसे निकल जाएगा आपको धोखा दे देगा और यह महीना आपकी धोखा खाने की महीना है, तो याद रखना। तो ऐसे में आपको करना यह है कि किसी के ऊपर भी अंधविश्वास नहीं करना है। हमेशा अपनी बुद्धि की आंखें खोलकर रखें और किसी पर भी जरूरत से अधिक आश्रित ना हो, भरोसा ना करें। मित्रों से कपटपूर्ण भाव रहेगा उनके इस प्रस्ताव के बारे में आपको जब जानकारी मिलेगी तो आपका मन खराब होगा। प्रेम संबंधों में भी आपको सतर्कता बरतनी होगी। दाम्पत्य जीवन में भी जरा सी लापरवाही से आपका रिश्ता खराब हो सकता है। अब हम आपको यहां पर एक सलाह देना चाहेंगे कि इस महीना आपके जीवन में रिश्ते नातों को लेकर भारी उथल-पुथल रहेगी या दोस्तों जिन पर आप भरोसा करते हैं अभी आपको धोखा देंगे। लोगों से आपको बहुत अधिक उम्मीदें हैं, वे लोग ही आपकी उम्मीदों को तोड़ेंगे। आपको प्रेम के बदले प्रेम नहीं मिलेगा। कहने का मतलब यह है कि रिश्ता चलाना या ना चलाना यह आपके ऊपर ही निर्भर करेगा। आप जितनी समझदारी दिखाएंगे आपका रिश्ता उतना ही अधिक लंबा चलेगा और जहां आपने अपने धैर्य को खोया, क्रोध को बढ़ाया, वहीं आपका रिश्ता टूटने के कगार पर पहुंच जाएगा। अब इसमें चाहे कोई भी रिश्ता हो, चाहे आपका खून का रिश्ता हो या दोस्ती यारी का हो या प्रेम संबंध हो, हर रिश्ते में आपकी समझदारी ही आपके रिश्ते का बहुत बड़ा जब होगी। और दोस्तों, इसका मतलब यह निकला कि आपको धैर्य के साथ काम लेना होगा। आपकी धैर्य की बड़ी-बड़ी परीक्षाएं होंगी इस वर्ष और खासतौर से जनवरी के इस महीने में। कभी-कभी तो आपको ऐसा भी लगेगा दोस्तों के लोग जानबूझकर आपसे उलझने की कोशिश कर रहे हैं। ये दोस्तों, जब समय खराब होता है तो घूम फिरकर ऐसी परिस्थितियों का निर्माण होता है कि इंसान अपनी आफत खुद बोल ले लेता है। लेकिन अब इसका मतलब यह नहीं है कि आपका यह पूरा साल बड़ी ही दीन दुखी भाव से बीतेगा। जी नहीं दोस्तों, आपको कुछ मामलों में बड़ी ही शानदार तरक्की हासिल होगी। अब याद रखना दोस्तों, ये शनि से जुड़ा हुआ दिन है और शनि आपको जहां एक तरफ बर्बाद कर सकता है, मिट्टी में मिला सकता है, वही आपको मालामाल भी बना सकता है। दोस्तों, यह है शनि की दिन है। कहा जाता है कि शनि जिसकी कुंडली में बलि हो जाता है वह जाता कि यदि थोड़ा होश उड़ जीवन जिए तो बड़ा ही उन्नति हासिल करता है, तरक्की, सम्मान और सामाजिक वर्चस्व हासिल करता है। लेकिन यदि अपने होश खो देगा तो बड़ी जल्दी मिट्टी में भी मिल जाएगा।
फिर इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि जातक किस स्थिति में जी रहा है, यानी समाज में उसका कितना बड़ा रुतबा या कर्म है। तो अब ऐसे में हम आपको बताएं कि आपके जीवन में कुछ अच्छी घटनाएं भी अवश्य ही होंगी। दोस्तों, अप्रैल माह में पहले तीन दिन के भीतर आपको पैसे का एक अच्छा स्रोत मिलेगा, यानी कि धन आवक का एक माध्यम बनेगा। आपके जीवन में रुपए पैसे की आवक होगी। दूसरा कि आपका कोई एक ऐसा कार्य है जो लंबे समय से रुका पड़ा है, तो उस कार्य में गति आ जाएगी। उस कार्य का निर्णय भी आ सकता है, फैसला आपके हाथ में हो सकता है। तीसरा अच्छी खबर आपके लिए यह है दोस्तों की अगले तीन दिनों में आप यदि अपने जीवन साथी के नाम से कोई व्यापार शुरू करते हैं, यानी यदि आप व्यापार करने के बारे में विचार कर रहे हैं, तो अपनी जीवन साथी के नाम से यदि कोई व्यापार प्रारंभ करते हैं तो आपको अद्भुत तरक्की मिलेगी। आपका व्यापार आसमान की ऊंचाइयों तक जाएगा। जी हां दोस्तों, इसी के साथ साथ दोस्तों, आप अपने जीवन से जुड़े हुए कुछ मामलों में बड़ी ही बुद्धिमानी का परिचय देंगे, जैसे कि आर्थिक मुद्दों में। जी हां दोस्तों, आपके जीवन में जो रुपए पैसे को लेकर मुद्दे चल रहे हैं, जो भी माहौल बन रहा है, उस विषय पर आप बड़ी ही बुद्धिमानी पूर्ण फैसले लेंगे, जिसका आपको लंबे समय तक फायदा मिलेगा। जैसे कि आप किसी को रुपए पैसे उधार देने का लेने के बारे में सोच रहे हैं, तो आप जो फैसले लेंगे बड़ी ही कारगर साबित होंगे। यदि आप कहीं पैसा इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हैं, कोई काम धंधा व्यापार के बारे में सोच रही हैं, तो उसमें भी आपको अद्भुत कामयाबी हासिल होगी। कहने का मतलब यह है कि आपकी आर्थिक स्थिति तो मजबूत होगी, इस बात में कोई शक नहीं है। दोस्तों, हम आपको हर वीडियो में कुछ ऐसी बातें बताते चले आ रहे हैं जिससे आपको एक नई राह दिखाई देगी कि किस प्रकार आपको इस महीना अपना जीवन व्यवस्थित करना है। अब याद रखना दोस्तों कि यह एक ऐसा महीना है जो कि एक दो धारी तलवार के समान है, यानी इस महीना आपके लिए हुए फैसले आपको पूरी तरह से बर्बाद भी कर सकती हैं, आबाद भी कर सकती हैं। यदि आपने अपने जीवन को व्यवस्थित नहीं किया, यानी आपकी समझदारी और आपके द्वारा लिए गए बुद्धिमानी पूर्ण फैसले ही आपकी जीवन की नई राह को बनाएंगे, आपकी सफलता को आगे बढ़ाएंगे। अब इसमें कुछ ऐसे लोग होंगे जो आपकी राह में रोड़े भी अटकाएंगे। जी हां दोस्तों, हमेशा ऐसा होता रहा है। जब जब आपने अपने जीवन में कुछ बड़ा करने की, आगे बढ़ने की कोशिश की है, तो आपकी राह में रोड़े अटकाने वाले पहले आ जाते हैं, आपकी राह मुश्किल बनाने के लिए।
लेकिन आप इन सबसे बड़े आराम से बाहर निकल जाएंगे। आपके अंदर बौद्धिक बल बहुत अधिक है, समझदारी बहुत ज्यादा है। हाँ, कुछ छोटी छोटी खामियां भी हैं, लेकिन इन खामियों पर यदि आप काम करने लगे तो बड़ी जल्दी अपनी कमजोरियों को दूर भी कर सकती हैं। तो पहले कमजोरी आपकी है कि आप बहुत अधिक भावुक हैं, भावनाओं में बहकर फैसले लेते हैं। यदि आपने इस महीना भी ऐसा किया तो आपकी बर्बादी निश्चित है। कहने का मतलब यह है कि आप जीवन में जो भी फैसला लें, भावनाओं को उन फैसलों से थोड़ा सा दूर रखें। जी हां दोस्तों, साथ ही ही साथ दूसरी आपकी कमजोरी है कि आप गलत जगह पर क्रोध करते हैं। जी हां दोस्तों, आपको गुस्सा कहीं और आया, लेकिन आपने उस गुस्से को दिखाया कहीं, और यह आपकी बहुत बड़ी कमजोरी है। ऐसा आप करते हैं और ऐसा करने से आपके जीवन में नकारात्मक ऊर्जा आपकी ओर आकर्षित होती है। तो दोस्तों, आपको अपनी कमियों पर भी इन दिनों में काम करना होगा, तभी आपका जीवन आगे बढ़ेगा, आपको मनचाही सफलता प्राप्त होगी। अब बात करते हैं उसे गहरे राज की, जो कि आपको बहत्तर घंटे के अंदर जानना बहुत अधिक आवश्यक है, अन्यथा आपकी बर्बादी निश्चित है। तो अब ध्यान से सुनिए जो बातें हम आपको बताने जा रहे हैं। इन बातों के बारे में आपसे कोई चर्चा नहीं करेगा, क्योंकि यह बातें बहुत ही गुप्त हैं और इन बातों को जानने के लिए बहुत गहरे अध्ययनों की आवश्यकता होती है। तो अब ध्यान से सुनिए। असल में शनि को एक क्रूर ग्रह कहा जाता है और जब जीवन में क्रूर ग्रह अति सक्रिय होता है, हावी होता है, तो उस समय जीवन में एक ऐसा माहौल निर्मित होता है जब नकारात्मक ऊर्जा अत्यधिक सक्रिय हो जाती है और जीवन में दुष्परिणाम देने लगती है। अब ऐसे में होता है यह है कि जो लोग आपसे जलते हैं, आपको आगे बढ़ती देखना नहीं चाहते हैं। वे लोग किसी प्रकार की छोटी मोटी तांत्रिक क्रिया भी यदि आपके ऊपर कर देंगे तो उसका आपके जीवन पर बहुत गहरा है और बुरा प्रभाव पड़ेगा। तो ऐसे में आपको क्या करना है कि अपना सुरक्षा घेरा तैयार करना है और किसी भी प्रकार की तांत्रिक क्रिया या नकारात्मक ऊर्जा से बचने का आपको उपाय जाना आवश्यक है। जी हां दोस्तों, और ऐसा हम क्यों कह रहे हैं तो हम आपको बता दें कि निश्चित तौर पर आपके ऊपर तांत्रिक क्रिया की जाएगी, काली क्रिया की जाएगी, क्योंकि यह समय ऐसा है जब आपके ऊपर तांत्रिक क्रियाएं बहुत अधिक प्रभाव से असर डालेंगे, आपके जीवन को अस्त व्यस्त कर देंगे। तो आपको सतर्क रहना बहुत आवश्यक है। सबसे पहला कार्य आपको यह करना है कि अपना सुरक्षा घेरा तैयार करना है, अन्यथा आप छोटी से छोटी क्रिया से भी बुरी तरह से प्रभावित होंगे। यहां तक कि छोटी मोटी नजर भी आपके जीवन को अस्त व्यस्त कर सकती है। तो आपको अपना सुरक्षा घेरा कैसे तैयार करना होगा, इसे आप ध्यान से सुने, यह बेहद ही आवश्यक है।
दोस्तों, इन बातों को अब बिल्कुल भी हल्के में ना लें। हमने बड़े बड़े लोगों की बातों को भी सुना है, जीवन को भी देखा है कि कैसे उनकी जीवन की बर्बादी की कहानी शुरू हुई और एक बार जब उनकी बर्बादी आरंभ हुई तो फिर पूरी तरह से उन्हें मिट्टी में मिला दिया। कारण केवल एक ही था कि उन्होंने जीवन की गंभीरता को नहीं समझा, जैसे उन्हें मेहनत करने से सफलता हासिल हुई। उन्होंने सोचा कि बस इसी तरह मेहनत करते रहने से सफलता हमेशा कायम बनी रहेगी। लेकिन दोस्तों, याद रखना कि जीवन वैसा नहीं है जैसा हमें दिखाई देता है। हमारे आसपास कई प्रकार की ऊर्जा एक कार्य करती रहती है। जब तक सकारात्मक ऊर्जा के प्रभाव में हम रहते हैं तब तक हम उन्नति करते हैं, तरक्की के रास्ते पर आगे बढ़ते हैं। लेकिन जैसे ही नकारात्मक ऊर्जा के संपर्क में हम आते हैं, जीवन में बोतल बोतल शुरू हो जाती है। शुरुआत इतनी धीमी होती है कि हमें पता भी नहीं चलता है कि हमारी बर्बादी कब शुरू हो गई। हमें पता तो तब चलता है जब सीमा पार हो जाती है। जी हां दोस्तों, तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपको पहले से ही सतर्क रहना है। सबसे पहला कार्य आपको यह करना है कि अपने घर का कीलन और बंधन करना होगा। तो इस कार्य के लिए आपको चाहिए ग्यारह कीलें। जी हां दोस्तों, याद रखना मोची के पास जो छोटी बारीक की होती हैं, जिन्हें जूते को मजबूत बनाने के लिए प्रयोग में लाई जाती है, इन किलों का प्रयोग आपको करना है। जी हां दोस्तों, किसी भी शनिवार के दिन आप इन किलों को अपने घर लेकर आएं और माता काली का फोटो स्थापित करें और माता के चरणों में इन किलों को रखें। इसी के साथ साथ आप एक माला क्लीम मंत्र का जाप करें। जी हां दोस्तों, पुरुषों को ओम क्लीम और स्त्रियों को क्लीन ओम, इस प्रकार इस मंत्र का एक माला जाप करना है। इसी के साथ साथ माता से निवेदन करना है कि माता आपकी रक्षा करें, आपके जीवन का संरक्षण करें, आपकी सुरक्षा की जिम्मेदारी अब माता की होगी। जी हां दोस्तों, रात्रि भर के लिए माता के चरणों में इन ग्यारह किलो को आप रखी छोड़ दे। दूसरे दिन आपको सुबह इन किलों का प्रयोग करना है। लेकिन दोस्तों, आपको याद रखना है कि दूसरे दिन सूर्योदय से पहले आपको यह कार्य करना होगा। अब आपको क्या करना है ये आप ध्यान से समझे। सबसे पहले चार किले आपको अपने घर के चारों कोनों में ठोकनी है। जी हां दोस्तों, आप जमीन में ठोकेंगे, दीवार में नहीं तो चारों कोनों में अंदर की तरफ इन किलों को आप ठोकेंगे। इसी प्रकार आपको चार कीलें अपने घर में बाहर से टोकनी है। जी हां दोस्तों, याद रखना, ध्यान से समझना कि यह प्रक्रिया आपको जीवन भर सुरक्षा देगी। तो चार कीलें आपको अपने घर में बाहर से टोकनी है, चारों कोनों में। तो इस प्रकार अंदर और बाहर से आपके घर का किल्लन हो चुका है। अब आप बची हुई दो किलो को अपने घर के मुख्य दरवाजे पर ठोकेंगे, बाहर से ठोकेंगे। याद रखना, इस प्रकार आपके दरवाजे का भी किल्लन हो गया है।
अब कोई नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश नहीं कर पाएगी। अब बची हुई आखिरी कील आपको अपने घर के पूजा घर में माता काली के चरणों में रख देनी है। यह आपके घर में हमेशा सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह बनाकर रखेगी और इसी के साथ साथ अब आपको कुछ छोटी छोटी कार्य भी करने होंगे। सबसे पहला कार्य आपको अपने घर के दरवाजे पर रोज नहीं तो कभी कभार और रात्रि के समय यह कार्य करना है। मुख्य दरवाजे पर आपको बाईं ओर अंदर से जब आप बाहर निकलेंगे तो बाहर की ओर देखते हुए जो बायां हाथ आपका है उस तरफ आप दीपक जलाएंगे। और दीपक आपको कैसे जलाना है ध्यान से सुने। मिट्टी का आपको दीपक लेना है, उस दीपक पर आप हो एक कपूर का चौकोर टुकड़ा रखना है और उस टुकड़े के ऊपर आपको एक लौंग का जोड़ा रखना है। अब याद रखना कि लौंग का यह जोड़ा आप लेकर अपने घर के चारों कोनों में घूमेंगे और उसके बाद लाकर इस लोगों के जोड़े को आप कपूर के ऊपर रखकर जला देंगे। जी हां दोस्तों, एक दो दिन के अंतर से आप इस क्रिया को कर सकते हैं। हफ्ते में 2 बार या 3 बार यह क्रिया आपको करनी है। इस प्रकार किसी भी तरह की नकारात्मक ऊर्जा, बड़े से बड़ा तांत्रिक उपाय या फिर काली क्रिया आपका बाल भी बांका नहीं कर पाएंगे। यह बहुत ही शक्तिशाली टोटका है। इसे आप नित्य करते रहेंगे तो आपको किसी की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह दोस्तों की आपके कार्यों में कभी भी बाधा उत्पन्न नहीं होगी। समस्या तो यही है जीवन की कि जब भी आगे बढ़ने का मौका मिलता है, काम में सफलता मिलना शुरू हो जाती है, बाधाएं उत्पन्न हो जाती हैं। कभी इंसान खुद बाधा बनकर सामने आती है और कभी परिस्थितियां ऐसी बन जाती हैं कि कार्य में रुकावट है उत्पन्न होने लगती है। फिर चाहकर भी आप आगे नहीं बढ़ पाते हैं। ऐसा लगता है जैसे कोई जानबूझकर आपको पीछे की ओर खींच रहा है। दोस्त, याद रखना कि तांत्रिक क्रियाएं दो प्रकार से होती हैं। कभी-कभी तो यह नजर के रूप में आपके पास आती है, यानी कि किसी के मन में आपके लिए नकारात्मक भाव उत्पन्न हुए और भी इतनी प्रबल हो गए कि वे आपके जीवन को प्रभावित करने लगे, तो यह भी एक ऐसी क्रिया है जो जीवन को बुरी तरह से अस्त व्यस्त कर देती है। और सबसे मुख्य कार्य यह कि जीवन में रुकावट का कार्य करती है। किसी भी तरह के कार्य को यह रोक देती है, आगे बढ़ने नहीं देती है। जी हां दोस्तों, गति में बाधक का काम करती है। लेकिन कुछ ऐसी क्रियाएं होती है जो दूसरों के द्वारा जानबूझकर की जाती है आपको बर्बाद करने के लिए, तो इन क्रियाओं से आपको रक्षा करना बहुत आवश्यक है। तो उपाय यदि आप करते रहेंगे तो आप बचाव भी अपना करके रखेंगे और यह बचाव आपको जीवन भर तरक्की दिलवाएगा, आगे बढ़वाएगा।
तो दोस्तों, जाते जाते आपको एक महत्वपूर्ण बात और बता दें कि यदि आपको मौका लगे तो कम से कम महीने में एक बार माता काली के मंदिर जाने का, तो वहां पर आप शनिवार के दिन महीने में एक बार ही जाएं, तब भी काम चल जाएगा। तो वहां आप शनिवार को जाएं और शनिवार के दिन आपको माता काली को अकीश नींबू से बनी हुई माला, जी हां दोस्तों, अपने घर में उस माला को बना ले। लाल धागे से आपको वह माला बनानी है और उस माला को आप घर में बनाकर अपने घर के चारों कोनों में उसे घुमाएं। उसके बाद घर का जो मुख्य इंसान है, यानी जो रुपए पैसे कमाता है, घर की आधारशिला है, उसके ऊपर से उसे उल्टा उतारे 7 बार। जी हां दोस्तों, और उस माला को ले जाकर माता काली को पहना दे। यह क्रिया बहुत ही शक्तिशाली है। बस इन कार्यों को आप करेंगे और आप देखेंगे कि चमत्कार होने लगेंगे। आपके जीवन में ऐसा नहीं है कि आप कार्य नहीं कर रहे हैं, मेहनत नहीं कर रही है, अपना दिमाग नहीं लगा रही है, सब कुछ आप कर रहे हैं, लेकिन यदि बाधाएं बनी रहेंगी जीवन में तो प्रभाव कैसे बनेगा, ऊर्जा बढ़ेगी कैसे, रुकावटें तो हटाने की पड़ेगी। अब रुकावट यदि आप हटा लेंगे तो फिर सब कुछ आपको अपने आप मिले लगेगा, मेहनत का पूरा फल मिलेगा, सफलता मिलेगी, हर मनोकामना पूरी होगी। जी हां दोस्तों, अब आपको वह खुशखबरी मिलने लगेगा, वह चमत्कार आपके जीवन काल में होने लगेगा जो दोस्तों आपका पूरा जीवन बदल जाएगा। अब आपके जीवन में माता रानी के आशीर्वाद से, मां भवानी के आशीर्वाद से आपके स्वास्थ्य, बिजनेस और व्यापार में भी बड़ी बड़ी कामयाबी, बड़ी बड़ी उपलब्धि मिलने लगेंगे। दोस्तों, आपकी कुंडली में ग्रह दशा आप बदल चुकी है। अब आज से समय आपके लिए बेहतरीन उपलब्धियों का निर्माण कर रहा है। कोई शुभ समाचार मिलने से परिवार में प्रसन्नता का माहौल रहेगा। आप कुछ खास निर्णय लेंगे जो कि निकट भविष्य में आपके लिए बहुत ही अधिक फायदेमंद साबित होंगे। दिल की बजाय दिमाग से काम लें, इससे आप बेहतर निर्णय ले पाएंगे। रुपए पैसे की आवक के लिहाज से समय की गति आपके पक्ष में है। गुरुजनों तथा बड़े बुजुर्गों का स्नेह एवं आशीर्वाद बना रहेगा। कोई धार्मिक आयोजन में भी आपका योगदान रहेगा। समय अनुकूल है। अधिकतर ग्रह आपको बहुत कुछ बेहतर देने की कोशिश कर रहे हैं। अपने अंदर अद्भुत आत्मविश्वास महसूस करेंगे। साथ ही आपकी कार्य क्षमता में भी वृद्धि आएगी। युवाओं को कोई मन मुताबिक उपलब्धि मिलेगी। कभी-कभी आपका क्रोध और जल्दबाजी आपके लिए परेशानियां उत्पन्न देते हैं, जिससे माहौल नकारात्मक हो जाता है। अपने व्यवहार को संयमित रखें। कुछ समय बच्चों के साथ भी व्यतीत करने से उनका मनोबल बढ़ेगा। अपने कार्यों को स्वयं ही निपटाने का प्रयास करें। दूसरों से उम्मीद रखना आपकी कार्य क्षमता को कम ही करेगा। आपकी मेहनत और उत्तम जीवन शैली के सकारात्मक परिणाम मिलेंगे।
व्यापार में विस्तार संबंधी योजनाएं बनेंगी और जल्दी ही इन्हें क्रियान्वित करने का अवसर भी मिलेगा। सफल व्यवसायियों से मिलना और उनका मार्गदर्शन लेना आपको नई व्यापारिक नीतियां समझाएगा। किसी भी कार्य को करने से पहले उसके बारे में पूरी जानकारी अवश्य प्राप्त करें। सरकारी सेवारत व्यक्तियों को मन मुताबिक कार्यभार मिलेगा। खास लोगों के बीच कुछ समय व्यतीत करने से आपका व्यक्तित्व भी निखरेगा। धार्मिक तथा आध्यात्मिक गतिविधियों में आस्था बढ़ने से आपकी सोच भी सकारात्मक और संतुलित होगी। आर्थिक मामलों में सुधार आएगा। आलस और सुस्ती की वजह से कई कार्यों में विलंब होगा। गलत शब्दों के प्रयोग से संबंधों पर असर पड़ सकता है, इसलिए अपने बोलचाल का लहजे में सुधार भी लाना जरूरी है। कार्यक्षेत्र में अच्छी व्यवस्था रहेगी। बाहरी सोर्स से चल रही बातचीत का भी अच्छा नतीजा मिल सकता है। शुभ अवसर मिलने की भी संभावना है। नौकरी पेशा लोगों को अगर कोई बदलाव संबंधी अवसर मिले तो विलंब ना करें। बदलाव फायदेमंद रहेगा। सभी कार्यों को व्यवस्थित रूप से करना और समन्वय बनाकर रखना आपका महत्वपूर्ण गुण है। अपनी ऊर्जा का भरपूर सदुपयोग करें और अपने काम के प्रति एकाग्रचित्त रहें। आपके लिए कुछ लाभदायक स्थितियां भी बनेगी। कारोबारी गतिविधियां मन मुताबिक तरीके से व्यवस्थित रहेंगी। धन लाभ के योग्य बनेंगे। समय शांतिपूर्ण रहेगा।
दोस्तों, आपका जीवन सुंदर हो, स्वर्ग जैसा सुख, धन और वैभव आपको हासिल हो, फूलों की तरह आपका जीवन महके, बस यही कामना के साथ आज की इस वीडियो को विराम देते हैं। कमेंट में पूरे भक्ति भाव के साथ जय मां भवानी माता, रानी मां काली कृपा करो। एक बार नहीं, तीन बार लिखना। साथ ही साथ यदि चैनल पर पहली बार आई है तो सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक अवश्य कर देना। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले ज्ञानवर्धक वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय माता दी।